ओम श्री परमात्मने नमः। संपूर्ण मानव जाति के कल्याण हेतु सनातन धर्म में कई ऐसे उपाय किए गए हैं। उन्हीं उपायों में से एक उपाय आज आपके समक्ष मैं प्रस्तुत करूंगा, जो कि ना कि संपूर्ण मानव जाति का कल्याण की दावा प्रस्तुत करता है, बल्कि आपके अंदर किसी भी प्रकार की विकार हो, कष्ट हो, किसी भी प्रकार की आपके काम में बाधा हो, रुकावट हो, ये सब समाप्त कर उम्मीद की एक नई किरण जगाता है, आपके जीवन से अंधकार दूर कर देता है और आप में सबसे बड़ी चीज संयम और धैर्य बढ़ाता है। इस सब के अगर आप अभिलाषी हैं तो आपको श्री दुर्गा सप्तशती Navratri के दौरान, जो दुर्गा पूजा के दौरान आता है, इसका पाठ आपको अवश्य ही करना चाहिए। इसके बारे में ही आज हम विस्तार से चर्चा करने जा रहे हैं। तो आप सबों का Living Happily में मैं नरेंद्र कुमार कथावाचक स्वागत करता हूं। और आज का चर्चा शुरू करूं इससे पहले दुर्गा सप्तशती के बारे में ही थोड़ा सा बता दूं कि यह दुर्गा सप्तशती प्रमुखतः मार्कंडेय पुराण से लिया गया है, जो कि मार्कंडेय पुराण स्वयं महर्षि मार्कंडेय के द्वारा लिखा गया है, जिसमें कि 700 श्लोक हैं, जो कि यह सब शक्ति के रूप में माने जाते हैं। यह सब 700 श्लोक एक कल्प वृक्ष के समान हैं। इसकी महिमा की अगर बात की जाए तो ऐसा मान्यता है कि स्वयं माँ सरस्वती भी इसकी पूरी महिमा का बखान नहीं कर पाए थे। इसमें इसके महत्व, लाभ, कई चीज हम बात करेंगे। ये कितने भाग में बटे हुए हैं। प्रमुखतः यह बता दूं कि यह 13 अध्याय में बांटे गए हैं और तेरहों अध्याय का अलग-अलग लाभ है। जैसे प्रथम अध्याय का पाठ करने से हमारी चिंताएं दूर हो जाती हैं, जहां कि दूसरे अध्याय का पाठ करने से हमें कानूनी सफलता मिलती है, किसी तरह की कोर्ट कचहरी लिटिगेशन में है तो इससे हमें निजात मिल जाती है। तीसरा अध्याय पढ़ने से हमें शत्रुओं का नाश करने में मदद मिलता है और चौथा करने में हमें अपने जो माँ का आशीर्वाद हमें मिलता है। और पांचवा से अगर कोई भूमि विवाद है, कोई भक्ति है, शक्ति है देवी का, ये सब चाहिए तो इसका हमें दर्शन का आशीर्वाद भी मिलता है। इसके साथ ही अगर छठा अध्याय का पाठ करते हैं तो हमारे अंदर जो दुख है, दरिद्रता है, यह सब भय है, यह सब दूर हो जाता है। और सातवां अध्याय है हमारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। आठवां अध्याय है हमारे चेहरे में आकर्षण बढ़ता है, शरीर आकर्षक, मोहक, ओजस्वी, तेजस्वी, कांतिमय बनता है। और नौवां और दसवां अध्याय के पाठ करने से हमारे अंदर उत्तम संतान की प्राप्ति होती है और उनकी उन्नति और प्रगति भी होती है। ग्यारहवां अध्याय से भौतिक सुख की प्राप्ति होती है और बारहवां अध्याय से हमें मान सम्मान मिलती है और तेरहवां अध्याय से अंततः जो हमारे मनुष्य जीवन की वास्तविक उद्देश्य होता है, अंतिम उद्देश्य मोक्ष की प्राप्ति तक संभव है। तो इतने महत्वपूर्ण चीज को अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो हमें दुर्गा सप्तशती का पाठ अवश्य ही Navratri के दौरान करना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में मैं तमाम चीज बात करूंगा जहां की इस पवित्र ग्रंथ के बारे में तो मैं बताऊंगा ही, इसके साथ ही यह भी बताऊंगा कि मां दुर्गा की प्रसन्नता चाहते हैं, अगर उनसे शक्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो दुर्गा सप्तशती ही एकमात्र ऐसे शक्तिशाली व प्राचीन पाठ है जिससे सब कुछ आपको प्राप्त हो सकता है। इस लोक में शक्ति के अभाव में ऐसा माना जाता है कि देवता भी एक मृत शरीर के समान होते हैं और ठीक यही कारण है कि इस दुनिया में हर संस्कृति या सभ्यता में शक्ति की पूजा व आराधना किसी न किसी विधि से जरूर की जाती है। हमारे देश भारतवर्ष में संस्कृति में, यहाँ की संस्कृति में नारी को जन्मदात्री या जननी के रूप में पूजा गया है सदैव। जन्म देने वाली जननी करुणा का साक्षात मूर्त, मूर्त रूप मानी जाती है। अपनी संतान के सुखों का वे सरलता से ध्यान रखती हैं और उसकी संतान पर किसी भी प्रकार की कोई कठिनाई आती है तब उसका रूप भयानक हो जाता है। माँ इस एक शब्द को बोलना मात्र समस्त समस्याओं को खत्म करने वाला माना जाता है। दुर्गा समस्त दुर्गतियों को नष्ट करती हैं। इस ग्रंथ का पाठ करने से देवी के भक्तों की इच्छाएं पूर्ण होती हैं। तो इस वीडियो में मैं मुख्यतः बात करूंगा कि इस दुर्गा, श्री दुर्गा सप्तशती के पाठ का नियम क्या है, उसके सर्वोत्तम विधि क्या है, इस पाठ का महत्व क्या है, लाभ क्या है, और अगर इतने लाभ हैं, महिमा है, तो इसके पाठ किस प्रकार की जाए। तो इन तमाम विषयों पर हम बात करेंगे। उससे पहले आप सभी दर्शकों से मेरा नरेंद्र कुमार कथावाचक की ओर से विनम्र निवेदन है कि आप हमारे चैनल Living Happily को अवश्य सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि इस चैनल को भी आपकी तरह ही प्रगति और उन्नति का अवसर मिले, जिससे हम एक बेहतर और बड़े टीम को रिसर्च पर, एडिटिंग पर लगा सकें, ताकि और भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके और सनातन धर्म का ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार प्रसार हो सके। तो आइए, जैसा कि मैं पहले ही बताया, इस ग्रंथ में टोटल 700 श्लोक हैं, जिनमें से 535, 535 पूर्ण श्लोक हैं, 108, 108 अर्ध श्लोक हैं और संतावन 57 उवाच हैं। तो इन्हीं तीन वर्गीकरण किया गया है। इसके पाठ के तीन भाग हैं। प्रथम है चरित्र, प्रथम चरित्र, मध्यम चरित्र और उत्तम चरित्र। तो इसमें अध्याय का बंटवारा किया गया। प्रथम चरित्र की देवी मानी जाती है महाकाली, मध्यम चरित्र की देवी है महालक्ष्मी व उत्तम चरित्र की देवी है महासरस्वती। मां दुर्गा की प्रसन्नता के लिए देवी दुर्गा सप्तशती का पाठ हम करते हैं। ये 700 श्लोक पूरे शक्ति श्लोक, शक्ति सूत्र के रूप में जाने जाते हैं। इनमें परम सुख प्रदान करने वाली असाधारण शक्ति समाहित होती है। माता का यह पाठ हमारे जीवन में सौभाग्य का साथ पाने के लिए और इच्छाओं को पूरा करने के लिए एक अचूक उपाय के रूप में माना जाता है। साधक किस प्रकार इस तेरहों अध्याय का पाठ करें, इसके बारे में स्वयं महर्षि मार्कंडेय ने ही इसी ग्रंथ में विस्तार में बताया है कि तेरहों अध्याय को किस प्रकार पढ़ना है, क्योंकि एक ही दिन में तो आप तेरह अध्याय पढ़ नहीं सकते, हर लोग से बस की बातें हैं, समय की उपलब्धता नहीं होगी या इतना देर तक बैठ नहीं सकते पवित्रता के साथ। ये तमाम समस्याओं को सुलझाने के लिए उन्होंने स्वयं ही बताया है किस तरह से स्टैगर किया है। तो प्रथम दिवस में प्रथम अध्याय पढ़ना होता है, दूसरे दिन में दूसरा और तीसरा अध्याय पढ़ना होता है, तीसरे दिन में चौथा अध्याय पढ़ना होता है, चौथे दिन में पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, ये चारों अध्याय क्योंकि छोटे-छोटे अध्याय हैं, इनका पाठ करना होता है। पांचवा दिन नौवें और दसवें अध्याय करना होता है और छठे दिन ग्यारहवां अध्याय का पाठ करना होता है। सातवें दिन बारहवां और तेरहवां अध्याय करना होता है और आठवां दिन तीनों रहस्य और हवन का पाठ करते हैं, हवन का क्रिया करते हैं और अंतिम दिन नौवां दिन Navratri के कन्या पूजा करते हैं, उनका कन्या भोजन करते हैं। अब मैं बताता हूं कि दुर्गा सप्तशती पाठ के नियम क्या हैं। तो यहां मैं सिर्फ पांच ही नियम आपको संक्षेप में बताऊंगा, जिसका पालन करना आपके लिए अति आवश्यक है, तभी आप साधक, सही साधक बन सकते हैं और संपूर्ण लाभ भी उठा सकते हैं। इसका पहला नियम है कि जब भी आप पाठ करते हैं तो इस ग्रंथ को, इस पुस्तक को आपको अपने हाथ में लेकर नॉर्मल नोवेल की तरह, किसी आम पुस्तक की तरह नहीं पढ़ना है। ये काव्य तख्ती होते हैं, जो वुडन स्टैंड है जो मिलता है मार्केट में, उसी पर रख के पढ़ना होता है और पुस्तक को उसी चौकी पर लाल रंग के वस्त्र को बिछाकर रखना होता है और पाठ के बाद भी उसी लाल वस्त्र में लपेटकर इसे रखना होता है। दूसरा नियम है, जब भी दुर्गा सप्तशती का पाठ करना शुरू करते हैं तो अध्याय के बीच में नहीं उठना चाहिए। अगर कोई ऐसा इमरजेंसी आ जाता है, कोई नेचुरल कॉल वगैरह कुछ भी, तो बीच में जहां से उठे हैं जिस अध्याय का, उस अध्याय को प्रारंभ से ही करना है, तभी वह अध्याय पूर्ण माना जाएगा। तीसरा नियम यह है कि पाठ का अर्थ और उसकी महत्व आपको अवश्य ही मालूम होना चाहिए, उसका उद्देश्य क्या है। जिस प्रकार मैं अभी बोल रहा हूं कि दुर्गा सप्तशती का पाठ क्यों करना चाहिए, यह आपको मालूम होना चाहिए। यदि आपको अर्थ का पता नहीं है तो माता के इस पाठ का पूर्ण लाभ आप नहीं मिल पाएगा। और चौथा नियम है, हर शब्द को बड़े ही प्रेम पूर्वक और स्पष्टता से पढ़ना है। पढ़ने की गति ना तो बहुत ही जल्दीबाजी में हो और ना ही बहुत ही मंद गति में हो। सभी शब्दों को प्रयास करना है कि शुद्ध शुद्ध उच्चारण हो और हर शब्द से भक्ति रस जिह्वा पर व कान में आनी चाहिए। पांचवा नियम और अंतिम नियम है, हर अध्याय के अंत में अपनी मनोकामना की पूर्ति हेतु माता से प्रार्थना करनी चाहिए कि वो प्रसन्न होकर आपकी मनोकामना को पूर्ण करें। माता में पूर्ण विश्वास रखते हुए हृदय में समर्पण भाव रखकर माता को मनोकामना पूर्ण करने के लिए धन्यवाद करें। दुर्गा सप्तशती पाठ का महत्व और लाभ क्या है, अब इस पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। तो इस पाठ का साधक अगर लाभ उठाना चाहते हैं तो उसके लिए इसका विवरण करना तो बड़ा ही कठिन है, इतने अनगिनत लाभ हैं, पर इसमें से कुछ को लाभ को मैं यहाँ बताऊं जो कि तत्कालिक है, अर्थात साधक को साधना का फल शीघ्र मिलने लगता है। साधक को इच्छाओं की असल जीवन में फलीभूत करने लगते हैं, यानी कि मैनिफेस्टेशन करने की शक्ति जो है, जो महसूस है, आप खुश तो हैं, आपके पास सब सुख सुविधा तो है, लेकिन आप मैनिफेस्ट नहीं कर पा रहे, तो उसकी क्षमता आपको मिल जाती है। अर्थात आपकी सोच में असल जीवन में वैसा ही होने लगता है जैसा कि आप सोचते हैं। साधक के चारों ओर एक शक्तिशाली सुरक्षा कवच बन जाता है जिसमें साधक पूर्ण सुरक्षित हो जाता है और साधक के चारों ओर बुरी आत्माओं, जो नकारात्मक शक्तियां हैं, इन सब का नष्ट हो जाता है। आपका शरीर, मन व आत्मा का हीलिंग होने लग जाता है। उनमें एक स्वयं री एनर्जाइज, रिजुविनेट होने लगता है। आप अपने जीवन का सदुपयोग करने लग जाएंगे। आपको जीवन का, मानव जीवन के एक सुउद्देश्य प्राप्ति के लक्ष्य में आप बढ़ने लग जाएंगे। यह न कि साधक का बल्कि पूरे परिवार को इस पाठ के सभी लाभ मिलते हैं। हमारे मन से चिंताएं, व्यग्रताएं, जो डिप्रेशन है, एंजाइटी है, स्ट्रेस है, संदेह है, ये सब दूर होकर हमारे मन एक एकाग्र होने लगते हैं, फोकस्ड होने लग जाते हैं। हमारी तनाव से मुक्ति हो जाती है और फिर मन हमारा शांत और हृदय प्रसन्न चित्त रहने लगता है। संपन्नता और बुद्धिमत्ता स्वयं आ जाती है। हमारे संसारिक जीवन में सफलता और सौभाग्य मिलने लग जाता है। दरिद्रता मिटकर जीवन में प्रचुरता, एबंडेंस आने लग जाती है। हमारे जीवन पथ पर आने वाले सारे विघ्नों और बाधाएं स्वयं नष्ट होने लगती है और हमारे जीवन के में रोजगार के नए-नए अवसर भी आने लग जाते हैं। तो यह सब तो इसके लाभ हैं, महिमा है। अब दुर्गा सप्तशती के पाठ की विधि क्या है, इस पर बात कर लें। तो इसका पाठ आरंभ करने से पहले, जो कि मैं अभी करने जा रहा हूं, इस पाठ को करने से पहले आपको संपूर्ण पाठ विधि कम से कम ध्यानपूर्वक पढ़ लेना चाहिए। इसके तहत मैं आपको बता दूं संक्षेप में कि चौकी पर जहां आप बिठा रहे हैं मां दुर्गा को, लाल वस्त्र बिछाकर इसी पुस्तक को भी रखना है। और जब भी प्रारंभ पाठ करें तो यह ध्यान दें कि माता को लाल टीका करके यहां पर माता को लाल टीका करना है, शेर को भी करना है, इनके पैर में भी टीका जरूर लगाना है। और जल से स्वयं वह पुस्तक का भी पवित्रीकरण कर शुद्ध हो जाना है। इस पुस्तक को नमस्कार करें। नमस्कार करने का भी एक मंत्र है, मैं बताऊंगा। फिर जल से आचमन करें। आचमन का भी एक मंत्र है जो मैं बताऊंगा। और यदि दुर्गा सप्तशती के नियमित साधक आप नहीं हैं तो किसी मनोकामना की पूर्ति के लिए यह पाठ कर रहे हो तो पाठ के शुरू से पहले ही संकल्प जरूर करें, क्योंकि बिना संकल्प के कोई भी कार्य फलीभूत नहीं हो पाता, मैनिफेस्टेशन नहीं हो पाएगा। तो पाठ का प्रारंभ सर्वप्रथम पूज्य भगवान गणेश की स्तुति व गुरुजनों की नमस्कार के बाद करना चाहिए। पाठ इस विश्वास से हमें करना चाहिए कि हमारे सामने माता साक्षात विराजमान हैं, आप उनको ध्यान में रख के कीजिए और हमारे साथ माता भी मंत्रोच्चारण को सुन रही हैं, यह आप इमेजिन कीजिए। और दुर्गा सप्तशती में जो मंत्र द्वारा बताया गया है, दुर्गा कवच, दुर्गा कीलकम व दुर्गा अर्गला स्तोत्र के पाठ के पश्चात दुर्गा सप्तशती का पाठ करने का विधान है, तभी हम अध्याय पर जाते हैं। तो इन सभी पाठ को करने के बाद दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए और हर दिन के पाठ के बाद माँ दुर्गा की आरती भी करनी चाहिए। एक कथा के रूप में यह आप कह सकते हैं कि एक कथा है, ग्रंथ है। इसके प्रत्येक पृष्ठ पर आपको तंत्र सम्मत गृह बीज मंत्रों को समेटे हुए दिखेगा। जब आप अध्ययन करेंगे तो यह पता लगेगा। यह संस्कृत में सप्तशती का पाठ करने का एक विशेष स्थान है, क्योंकि संस्कृत देव की भाषा मानी जाती है। लेकिन अगर आप संस्कृत में नहीं कर पा रहे हैं तो हिंदी में भी या अन्य भाषाओं में भी मिलती है पुस्तक, उसका पाठ कर सकते हैं। यह पाठ से भगवती दुर्गा के चरित्र का पाठ करने से स्फुरित होने वाली भावना फलदायी होती है। अब इतने सारे जान गए तो आपको अवश्य ही जानना चाहिए कि इस दुर्गा सप्तशती का पाठ कैसे करें। तो इसके लिए नियम तो यही है कि अपना शुद्ध भोजन व सात्विक आचरण करते हुए सुबह में ही अगर संभव हो तो ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाएं या सायं में जैसा आपको समय मिलता है। स्नान आदि करके शुद्ध वस्त्र धारण करने के बाद शुद्ध बर्तन में थोड़ा सा जल लेकर तीर्थ में, मंदिर में, घर में, पूजा स्थान जहां भी आप सुविधाजनक हैं, कहीं एकांत स्थान में जल के छींटे देकर आसन शुद्धि पूर्वक आसन पर बैठ जाएं। इसके बाद भगवान श्री विष्णु का ध्यान करते हुए अपने ऊपर जल छिड़कें। इसके बाद तीन बार अपने मुख के अंदर जल से छींटा मारें। संभव हो तो दीपक जलाकर रख लें। इसके बाद गौरी गणेश, वरुण एवं सूर्य जैसी आदि नवग्रह को मन में प्रणाम करें। फिर भगवती दुर्गा की मूर्ति अथवा चित्र के ऊपर धूप, दीप, फूल, माला, फल, मिठाइयाँ आदि से भक्ति भावना पूर्वक पूजा करें। इसके बाद मन एकाग्र करके भगवती दुर्गा का ध्यान कर उन्हें श्रद्धापूर्वक प्रणाम करें। इसके बाद पाठ प्रारंभ करें। पाठ का क्या होगा? पहले कवच, अर्गला, कीलक, रात्रि सूक्ति का पाठ करते हुए क्रमशः तेरह अध्यायों का अलग-अलग, जैसा कि मैंने डिस्ट्रीब्यूशन बताया उसके अनुसार करना है। और बाद में देवी सूक्ति एवं रहस्य त्रय पढ़ना होता है और अंत में आरती एवं क्षमा प्रार्थना भी अवश्य ही करना चाहिए। यह तो संपूर्ण पाठ की विधि है।
यदि इतना संपूर्ण आपसे संभव नहीं हो पाता है तो केवल कवच एवं मध्यम चरित्र अर्थात दूसरा, तीसरा, चौथा अध्याय का भी पाठ किया जा सकता है, आपके पास समय की बहुत ही कमी है तो। पर इतनी सावधानी अवश्य रखनी चाहिए कि अध्याय पढ़ते समय बीच में बोलना नहीं चाहिए। अगर बोलना पड़े तो उस अध्याय का किसी भी तरह की अगर कोई विक्षोभ हो रहा, डिस्टर्बेंस हो रहा, तो फिर से उस अध्याय का शुरू कर दीजिए। इस प्रकार के पाठ करने से माँ भगवती भक्तों को सभी मान मनोकामनाएं पूरी कर देती हैं। इस विधि से दुर्गा सप्तशती को दस बार अगर पढ़ा जाए तो दस चंडी यज्ञ और सौ बार पढ़ा जाए तो सत सौ चंडी यज्ञ, हजार बार पढ़ा जाए तो सहस्त्र हजार चंडी यज्ञ एवं एक लाख बार पाठ किए जाएं तो लक्ष्य लाख चंडी यज्ञ का पुण्य मिलता है। जिस प्रकार बड़ी-बड़ी यज्ञों में आप देखे होंगे, हिंदू धर्म में कई यज्ञ होते रहते हैं, तो इसमें कई ब्राह्मण पाठ करके यह संख्या पूरी करते हैं। ठीक इसी प्रकार कुछ भक्त लोग मिलकर भी यह संख्या पूरी कर सकते हैं। तो दुर्गा सप्तशती की मुख्य पुस्तक संस्कृत भाषा में होने के कारण पहले ऐसी यज्ञ संस्कृत में ही पढ़े लिखे लोग ही कर पाते थे, लेकिन आज हिंदी भाषा या अन्य भाषाओं में भी यह है जो कि एक प्रमाणिक रूप से सुविधाजनक स्थिति से उपलब्ध आपके नियर बाई गीता प्रेस से या और भी कई पब्लिकेशन है। गीता प्रेस में प्रमाणिक होते हैं, शुद्ध होते हैं और, और भी कई जगह हैं। यहाँ तक कि विवाह या और भी कई विवाह जैसे विशेष कार्यक्रम हैं आदि मौक़ों पर संगीत के साथ भी यह पाठ किया जा सकता है और अधिक से अधिक लोगों को एकत्रित कर सामूहिक रूप से पाठ कराने पर और ज़्यादा फल मिलता है। पाठ संपूर्ण करने के बाद हवन किया जाता है और हवन सामग्री की जगह गाय के दूध की खीर, घी और तिल मिश्रित करके ओम एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे स्वाहा इस मंत्र के साथ नौ माला जप करते हुए हवन पाठ करना चाहिए। बाद में नारियल के गोले से पूर्णाहुति प्रदान करनी चाहिए और हवन के बाद कन्या भोजन का विशेष महत्व है। तो इस प्रकार तो आप देख लिए कि दुर्गा सप्तशती के क्या-क्या हैं। इसमें कुछ खास बातें हैं कि दुर्गा सप्तशती से अगर आप वैज्ञानिक सोच रखते हैं, आध्यात्मिकता की ओर अग्रसर हैं, तो आप मान सकते हैं कि यह अंधविश्वास का हिस्सा है। पर मैं आपको आज बता दूं कि यह अंधविश्वास नहीं, विश्वास का हिस्सा है। कैसे?
आपको मैं तर्क के द्वारा साबित करता हूं कि यह आपके शरीर के लिए लाभकारी होगा, आपके मन के लिए लाभकारी होगा और आत्मा के लिए लाभकारी होगा। किस प्रकार मैं बताता हूं। सबसे पहले तो आप सकारात्मक दृष्टिकोण से यह पूजा कीजिए, यानी कि आप मानिए कि हमारी सारी मनोकामनाएं देवी दुर्गा पूरा करने जा रही हैं, आप पॉजिटिव रहिए। अब इसके लिए ब्रह्म मुहूर्त में आप जग रहे हैं, Navratri के दौरान अगर इसका पाठ कर रहे हैं तो नौवों दिन आप सात्विक रह रहे हैं, एक संत की भूमिका में हैं। आप किसी से क्रोध ना करें, लड़ाई झगड़ा ना करें, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, राग, द्वेष आदि की रत्ती मात्र न आने दें। यानी कि उस नौ दिन तक तो आप बिल्कुल संत के स्वभाव ही हो, क्योंकि आप सात्विक भोजन ग्रहण कर रहे हैं तो निश्चित है आपका व्यवहार भी सात्विक रहेगा। तब आप अपनी इंद्रियों की गुलामी से बाहर निकालकर उन इंद्रियों को संयम कर सकते हैं। उस आसन में बैठकर जो Navratri पाठ, जो सप्तशती का पाठ कर रहे हैं, इससे आपको आसन की सिद्धि होगी। और इस आसन की सिद्धि होने से आप न कि यहां पर बेहतर से पढ़ सकते, आप जिस किसी कार्य में भी हैं, चाहे आप विद्यार्थी हो, नौकरी पेशा में हो, व्यापार में हो, वहां भी आपको उस कार्य में कार्य करने का ज्यादा मन लगेगा, आप बेहतर से कर सकते हैं, यानी कि ज्यादा प्रोडक्टिव, इफिशियंट आप रहेंगे। तो इस तरह से न कि यह मनोवैज्ञानिक रूप से आपको लाभ दे रहा, शारीरिक रूप से भी दे रहा, क्योंकि इसी कारण से आप अपने पूरे घर को पवित्र कर लिया, हेल्थ हाइजीन को भी मेंटेन किया, फल खाया और कुछ जो निरामिष खाने वाले हैं वो लोग नहीं खा रहे हैं, तो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी फलाहारी होने के कारण, सात्विक के कारण एक पर्याप्त मात्रा में रेस्ट मिल रहा है। यानी कि जो शरीर की ऊर्जा उन सारी खाद्य पदार्थों को पचाने में लग रहा था, वो आपके हीलिंग में, न्यू सेल, नई कोशिकाएं बनने में, नई स्नायु बनने में लग रही है। तो इस तरह से आपको शारीरिक लाभ मिलेगा। और जब आपको शारीरिक लाभ मिल रहे हैं, मानसिक लाभ मिल रहे हैं, इसी के योग को और यह अष्टांग योग के अनुसार करना चाहिए। यानी कि जब हम करते हैं तो प्राणायाम के तरह, यानी कि पहले इनहेल करते हैं, पूरक करते हैं, उसे कुंभक करते हैं, फिर रेचक एक्सेल करते हैं। तो इस प्राणायाम का नियम, पूरे अष्टांग का यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, आ, ये धारणा, ध्यान, प्रत्याहार, समाधि, ये आठों अंग का हम जब करते हैं तो पूर्ण संत बन जाते हैं, योग में भी सिद्ध हो जाते हैं। तो इस तरह से हमें शारीरिक, मानसिक और आत्मिक लाभ भी मिलता है। तो यह अगर आप विश्वास रखकर श्री दुर्गा सप्तशती का पाठ कर रहे हैं तो निश्चित ही है यह आपकी मनोकामना को पूरी करेगी। यह विश्वास है, और जब आपको विश्वास है तो स्वाभाविक है श्रद्धा भी जगेगी, और जब श्रद्धा होती है तब वहां कोई तर्क की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि आपका विश्वास ही है आप यह बोल सकते हैं, उदाहरण के लिए मैं बोल रहा हूं कि आप यह बोल सकते हैं कि शारीरिक व्यायाम करने से, जब फिजिकल वर्क करते हैं तो आपका शरीर तंदुरुस्त रहता है, मन प्रफुल्लित रहता है। यह एक तथ्य की बात है। आप इसे अंधविश्वास भी कह सकते हैं, लेकिन आप इसे आजमा के देख लीजिए, बाकी सर्वे रिपोर्ट्स को देख लीजिए, विज्ञान का अध्ययन कर लीजिए, आपको विश्वास आ जाएगा, यानी कि बिलीव में आ गया। लेकिन मैं जब बोलूं कि जब हमारा स्वस्थ शरीर होता है तो यह आत्मा से संयोग कर सकता है, परमात्मा से साक्षात्कार करने के लिए उसकी सक्षमता आ जाती है। तो यह श्रद्धा का विषय है। इसे किसी भी टूल टेस्टर उपकरण के द्वारा, किसी भी ज्ञानेंद्रियों का इस्तेमाल करके साबित नहीं किया जा सकता। तो यह श्रद्धा का विषय है। तो जब भी हम सनातन धर्म की बात करते हैं, हिंदू धर्म की बात करते हैं, तो यहाँ प्री रिक्विजिट हो जाती है। आप उसके लाभान्वित होना चाहते हैं तो आपको श्रद्धा रखना ही पड़ेगा। और हमारे पूर्वजों ने इन सारे धर्म को जो गढ़ा है, परंपराओं को गढ़ा है, व्रत त्योहार किसी भी प्रकार का हो, इसके पीछे कुछ न कुछ उद्देश्य जरूर ही रखा है। और अगर हम उस उद्देश्य को बेहतर से जानते हैं तो निश्चित ही हम बेहतर से अपने आप को लाभान्वित करेंगे। हमारा अगला वीडियो आ रहा है जिसमें मैं संपूर्ण श्री दुर्गा सप्तशती का पाठ कर रहा हूं, संस्कृत में भी और हिंदी में भी, दोनों साथ-साथ लेके चलूंगा डे वाइज। तो अगला वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, जो कि आप पहला दिन का देख सकते हैं। इसी तरह से हर दिन का देखेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा विनम्र निवेदन है कि आप जरूर ही सब्सक्राइब करें ताकि चैनल ग्रो करे, लाइक करें। और लगता है कि आपके सगे संबंधी मित्रों को भी यह जानकारी चाहिए तो आप उनके साथ भी अवश्य ही साझा करें। और आप अपने जीवन का बहुमूल्य समय हमारे साथ लगाते हैं, इसीलिए हृदय की गहराइयों से नरेंद्र कुमार कथावाचक की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलता हूं।